गाज नमस्कार अज फिर सवगत है हमारे नए बुलोग वीडियो में तो गाज आज हम दिखाने वाला है इलेक्टरिशियन का काम करने आये हैं जिसमें घर का वाइरिंग होगा और दिवाल कटिंग करके पाइप लगा कर फिर फिनिसिंग करेंगे फिलाल इसी घर में काम है मे ग्रूप में पहले हां पर प्लस्टर किया हुआ था लेकिन अंदर वाइरिंग नहीं होने के कारण फिर से ग्रूप करके वाइरिंग हो रहा है आज देखिए यह रहा इधर थोड़े हुए है और इस रूम में लाइट नहीं है जिस वज़े से अंधेरा थोड़ा लगेगा और इस तरफ देखिए यहां पर ग्रेंडर मसीन रखे हुए है इसी के माध्यां से हम दिवाल को काटते हैं देखिए यह रहा ग्रेंडर यहां बिलेट लगाया हुआ है यह बिलेट चार इन्चोला है और इधर करनी है और छनी है और देखिए इस तरफ ग्रूप काटे हु और इस तरफ आके यहां पर एंट्री माराएंगे देखिए यहां पर मसिन चलाई हुआ है प्लास्टर है अब इसको ग्रूप को निकालेंगे और पाइप डालेंगे उसमें और इस तरफ देखिए इधर भी बोड लगाया बोड लगेगा इसको फ्लोरिंग से लिया गया है पाइप को कनेक्शन इसलिए जमीन तक उतारा गया है सिलिंग वायरिंग नहीं हुआ है जिस वज़े से फ्लोर से लिया जा रहा है और इधर भी कटिंग होगा और वहां पर एक सर्कुलर लगेगा जिसमें लाइट लगाए जाएगा और इस तरब भी देखिए उधर चड़ा है उधर से भी मेन कनेक्शन लिया जाएगा और उस त प्रबाग से हैं यहां देखिए हाप चोकट लगा हुवा था लेकिन लिव लकडी वाले चोकट था क्यों खेया डायर अब यहां पर करे लगेंग से अर sup प्रफॉट का स्विच का इसके बाद देखिए नीचे यहां पर नाइट वल्ब लगाए जाए जाए जब नाइट लाइट लगेगा और यहां फ्लोरिंग का यहां से लेकर फिर इस तरह बायागा फ्लोर सही पाइप लिया जाएगा इसके बाद फिर इधर शिक्स मॉडूलर का बोक्स लगेगा यहां पर बेंड लगा फिर पाइप लाइन को इधर क्या गया है ताकि मीडिल पर सब्सक्राइब पोजिशन में होगा देखिए दिखा रहे हैं कॉर्णर में बेंड लगा जाएगा इसके बाद इस तरफ सार्कूलर लगेगा और देखिए वहां पर फि एक 6 module to power employ A You ऐनिए 2,0 module Li जो इसके बाद और एक वीड है तो इसमें लाइट फीड होगा इसको फोरं आपम फिड हैके देख सकते हैं जिसमें नाइट लाइट लगा जाएगा किऊ इसमें बोड नाइट कनेक्टन भी देंगे लिकत फ़िलाल यह है इस यह के बाद कि diagram सब्सक्राइब मेगा हूगा उसका भी डालेंगे कि देखाएंगे में दीचरा और ज्छे बेचा की दिखाएंगे दिखाएंगेRE यह सारे दिवार में पलास्टर किया गया था प्रूबादा